चैप्टर फिफ चल रहा है हमारा एपी इसमें आज हम पढ़ेंगे सम्मॉफ फर्स्ट एंड टर्म्स ओफ एपी ओके तो सबसे पहले इसका फॉर्मला देख लेते हैं इसका फॉर्मला क्या होता है सम्मॉफ फर्स्ट एंड टर्म्स ओफ एपी का तो यह होता है Sn equals to n by 2 2a plus n minus 1 into d इसके लावा इसका एक और formula होता है that is Sn equals to n by 2 a plus an ठीक है यह दो formula होते है condition basis पे आप दोने में से कोई भी apply कर सकते है अगर आपके पास an की value given है तब तो आप direct formula apply करते है otherwise आप यह basic formula से चलते है और कई जगे पे an को l लिखा होता है so you don't have to be confused जहां पे l लिखा है वो भी आप कर सही है जगे पे competitive books में an के place पे l लिखा हुआ दिया होता है तो इसके यह जो formula बता है इसके basis पे मैं आपको कुछ बताऊंगी आप लिखान से दिखेंगे इसके बाद हम इसने next exercise करेंगे ताकि आपके formula की practice हो जाए board papers के लिए तो इसमें question number one है मादा find the sum of the first 22 terms of the AP 8, 3, minus 2 and so on तो इसमें A क्या हो जाएगा आपका? 8 हो जाएगा G की value क्या होगी? 3, minus 8 यानि की minus 5 और क्या बोला है first 22 term यानि की N equals to 22 तो अब आपका S, 22 equals to N upon 2 2A plus 22 minus 1 into D ओके? तो यह हो जाएगा 11 ये 16 ये 21 into minus 5 105 ठीक है? तो यह हो जाएगा आपका 11 into minus 89 तो यह हो जाएगा minus 979 ये ही आपका अंसर दो जाएगा S, 22 की value ओके? इसी बेसिस पे इन second question देखेंगे next question है हमादा if the sum of first 14 terms of an AP is 105-0 S, 14 is 105-0 गिवन है आपको N if the first term is 10 A equals to 10 है find the 20th term A, 20 आपको find out करना है तो S, N S, N equals to N by 2 2 A plus N minus 1 यानकी 14 minus 1 into D देखेंगे इस फॉर्म्ला से आपको D चाहिए आपके आपके पास D है नहीं इससे आप D की value find out करेंगे तब आप A, 20 find out करेंगे तो हो जाएगा 10, 5, 0 equals to ये हो जाएगा 2, 7 चाग 20 plus 14 minus 1 13 D आगे दिखेंगे इस कोशिन को ये हो जाएगा आपका 10, 5, 0 upon 7 equals to 20 plus 13 D तो हो जाएगा 7 बन्जा 7 5, 0 minus 20 equals to 13 D ओके तो हो जाएगा आपका 130 equals to 13 D यानकी D equals to 10 है ओके D की value मिल गई यानि A20 equals to A plus 20 minus 1 into D यानकी ये हो गया 19 190 plus 10 200 A20 equals to 200 या आपका इसमें आइसा दो जाएगा ओके नव नेक्स कोशिन देखिंगे नम्बर 3 ये कोशिन आपका क्या है how many terms of A P 24, 21, 18 must be taken so that their sum is 78 Sn equals to 73 आपको n इस में find out करना है तो यह हो जाएगा आपका Sn इकोल्स टू n बाइटू 2A प्लस n माइनस 1 इंटू D याने की माइनस 3 है ओ तो यह हो जाएगा आपका यह इसको प्रोड़िट कीजे 156 इकोल्स टू N 48 माइनस 3N प्लस 3 यह जाएगा 156 इकोल्स टू 48N माइनस 3N स्कॉर प्लस 3N तो यह जाएगा आपका 3N स्कॉर माइनस 51N प्लस 156 इकोल्स टू 0 3 से दिवाइद कीजे N स्कॉर माइनस 17N प्लस 52 इकोल्स टू 0 अब आप 52 के फाक्टर्स कीजे तो आपकी आपकी इक्वेशन स्कॉर्ट हो जाएगी तो यह हो जाएगा 52 के फाक्टर्स क्या हो जाएगी आपके 2 से 26 ताइम 2 से 13 टाइम 13 से 1 टाइम यानि 13 और 4 हो जाएग आपकी त्यू के फाक्टर्स तो यह आपका हो जाएगा N-4 और N-13 एकोस तो 0 तो N की वाल्य आपकी आजएगे 4 N-13 ठीक है? तो यही आपको इसमें answer हो जाए अब इसमें next question देखेंगे next question क्या है हमारा question number 4 question number 4 है find the sum of first thousand positive integer thousand positive integer मतलब 1, 2, 3 and so on thousand ठीक है? तो S thousand equals to thousand upon 2 A plus A N यानि कि 500 into 1001 ठीक है? यह रेखिएगा तो यह आपका था तो इसमें आपका प्रोडिट करेंगे आपका आजएगा 500 500 0, 0 यह आपका अर्सर हो जाएगा ठीक है? इसमें एक और पाइट है यह एक और पाइट है यह आपका हो जाएगा N by 2 तो 2 minus 1 1 हो जाएगा तो N plus 1 तो यह हो जाएगा S N equals to N N plus 1 by 2 यह आपका आंसर हो जाएगा नेक्स क्कोशन है आपका आपको अन की वैलुगिवन है आपको अन गिवन है 24 आपको S 24 फाइंड आट करना है तो आप इसमें इस ट्राइब के क्कोशन में क्या होता है? यह जो आपको अन की वैलू जाएगा 5, ऐसी A2 क्या हो जाएगा? 2, 2, 4, 3, 7 A3 हो जाएगा आपका 9, तो आपकी सिदीज बन जाएगी, 5, 7, 9 and so on तो आपका S24 क्या हो जाएगा इस वे में? 24 upon 2, 2A plus 24 मायन से यानकी 23 into D यानी की 2 है हो, ओके 12 हो जाएगा 10 plus 46 तो हो जाएगा 12 into 56 यानी की 672 तो यह आपका अंसर हो जाएगा इस टाइप से आपको इस वे में कोशन्स सॉल्व करने है तो बाकी के हम कुछ कोशन्स में आपको अपको अपनी नेक्स वीडियो में बताऊंगे और हम इसके एक्सराइस अपनी नेक्स वीडियो में ही सॉल्व करेंगे यह बेसिक था आपके इस टॉपिक का जिसमें मैंने आपको फॉर्मिलाज बताया से इनकी और कुछ बेसिक कोशन्स आपको इसके बताया कि जिसके बेसिस पर आप अपनी कोशन्स कर सकते हैं वैसे एक कोशन्स में आपको बता दूँ इस इनकी कोशन्स पर आपको थोड़ा ज्यादा फॉकस करना है इस ट्रैक के कोशन्स बिसे क्लिगों दे देता है कि आप पहले से बीडिजाइन कीचे और आपके आपना कुशन्स भी सॉल्ट कीचे और बाकी यह कुछ बेसिक से कोशन्स थे जो डेक फॉर्मला बेसिस थे यह थोड़ा सा मतलब हमा के कोशन्स था कि आपको वैल्यू फाइंड आउट करने है तब आपको कोशन्स भी आपको इंपॉर्टन कोशन्स होता है इसमें तो अब हम अपनी नेक्ट वीडियो में एक्सराइस सॉल करेंगे एक्सराइस फाइफ पॉइंट थे थेंक्यू